नमस्कार दोस्तों, सुरतार हर्मोनियम में आप सभी का एक बार मैं फिर से स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को हर्मोनियम बजाने के लिए हाथों को फ्लेक्सिबल करने के लिए बहुत अच्छी एक टेक्निक समझाने जा रहा हूँ आप सभी वीडियो कुरा देखिएगा और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करेंगा वीडियो में हम पहली तीन या चार कॉर्ड को एड़ करेंगे और एक बहुत यह अच्छा इंटरलूट भी बन जाएगा और आप सब की प्रैक्टिस के लिए बहुत यह अच्छा विडियो है तो पहली जो कॉर्ड है वो है F-sharp minor इसको चार बार बजाएं दोसरा है E minor chord E major chord इसको भी जावर हो जाएगी फिर है एगला D major chord फिर एक सरगम है गामा धानी सारे सा नीधा पामा गरे सा फिर सो देखें गामा धानी सारे सा नीधा पामा गरे सा फिर से एक बार मैं इसको श्लो में समझा दे रहा हूँ देखें, chord F-sharp minor E major चार शार बार बजाना है D major फिर एक सरगम आप चाहें तो इसको नोट भी कर सकते हैं बहुत इसलो बता रहा हूँ गमा धनी सारे सा नेधा पामा गरे सा अब आप देखें अगर इसको आप प्रैक्टिस करके फास्ट बजाएंगे तो कैसा बज़ें कितना अच्छा साउंड देखें देखें आपने दोस्तों कितना कितनी बड़ीया प्रैक्टिस है आप सबी इसको करें और जुड़े रहें हमारे साथ अगली वीडियो में एक और मैं आपको बहुत अच्छी टेक्निक बताऊंगा बहुत बहुत अन्यवाद दोस्तों